QR कोड करते हैं स्कैन तो अब हो जाइए सावधान। जालसाजों ने निकाला साइबर ठगी का नायाब तरीका। QR कोड स्कैन कराकर लाखों रुपए का चूना लगा रहे हैं साइबर ठग। साइबर फ्रॉड का QR कोड वाली ठगी। ओएलएक्स से QR कोड स्कैन करने वाले स्कैम, जहां हर रोज ठगे जाते हैं हजारों लोग। बीते दिनों साइबर जालसाजों ने पब्लिक चार्जिंग स्टेशन में चिप के इस्तेमाल से मोबाइल फोन्स में मालवेयर प्रवेश कराकर ठगी का तरीका अपनाया था, जिसके बाद खुद उड़ीसा राज्य की पुलिस को जनता के बीच आकर उन्हें अलर्ट करना पड़ा था। साइबर ठगी का यह कोई नया मामला नहीं है। आए दिन ठगी करने वाले गिरोह नए नए अपने तरीकों से लोगों को फंसाना चाहते हैं। आपने हाल में सुना होगा कि कैसे सेक्सटॉर्शन से महिलाएं और पुरुषों को निशाने पर लेकर लाखों की ठगी की जाती है। राजस्थान का एक पूरा गांव इसका आरोपी पाया गया था। ठग वीडियो कॉल का सहारा लेकर अश्लीलता को हथियार बनाकर लोगों को लूटते हैं। वहीं ओएलएक्स जैसे बड़े ब्रांड के नाम पर ठग ने एक महिला के खाते से बड़ी रकम उड़ा ली है। महिला ने अपने कुछ सामानों को बेचने के लिए ओएलएक्स पर डाला था, जिसके लिए महिला को पैसे मिलते, परंतु यहां उल्टा ही हो गया। महिला को धोखे में लेकर उसके खाते से रुपए गायब हो गए, जिसके बाद महिला थाने पहुंचकर उसकी शिकायत दर्ज कराई। दरअसल महिला ने ओएलएक्स पर कुछ सामानों को बेचने के लिए एक विज्ञापन पोस्ट किया। अगर आपको नहीं पता है तो बता दें, ओएलएक्स पुराने सामानों को बेचने और खरीदने के लिए एक अच्छा माध्यम है, जहां कम दामों पर पुराने सामानों की खरीद बिक्री होती है। महिला ने अपने कुछ सामानों को बेचने के लिए प्राइस लिस्ट तय कर ओएलएक्स पर डाल दिया। उसे कुछ समय में ग्राहक भी मिल गए। ग्राहक को सामान पसंद था। उसने कोई मोल भाव किए बिना सामान खरीदने की इच्छा जताई। महिला भी तैयार हो गई। दोनों के बीच बातचीत के बाद डील फाइनल हुई। सामने वाले खरीदार ने दाम चुकाने के लिए महिला को फोन पे या गूगल पे का पूछा। महिला ने हामी भरी। इन दोनों माध्यम से ऑनलाइन ट्रांजैक्शन संभव होता है। QR कोड स्कैन कराकर यूपीआई आईडी या फोन नंबर से रजिस्ट्रेशन किया जाता है। खरीदार ने एक QR कोड महिला को व्हाट्सएप पर सेंड किया। उनसे कहा, आप QR कोड स्कैन करो, फिर यूपीआई पिन डाल देना।
पैसे आपके खाते में आ जाएंगे। महिला ने ऐसा ही किया। QR कोड स्कैन कर यूपीआई पिन डाल दिया। बस यही महिला से एक बड़ी गलती हो गई, जिस गलती का नतीजा ये हुआ कि महिला के खाते से पैसे कटने शुरू हो गए। असल में खरीदार को सामान खरीदना ही नहीं था, उसे ठग कर महिला से पैसे निकलवाने थे, जो QR कोड स्कैन कर यूपीआई पिन डालते ही हो गया। खाते से पैसे कटने के बाद महिला ने पुलिस में इसकी शिकायत की। QR कोड स्कैन कराकर ठग ने फोन का कंट्रोल लिया। फिर ठग को महिला का यूपीआई पिन भी मालूम हो गया, जिसके बाद ठगों ने महिला के खाते को खाली कर दिया। साइबर फ्रॉड ने अब QR कोड स्कैन का यह नया तरीका खोजा है। आप भी इससे सावधान रहिए। इस महिला की तरह गलती मत कीजिए। जिन्हें पैसे भेजे जाने होते हैं वो सामने वाले का QR कोड को स्कैन करता है। महिला को अपने फ़ोन नंबर को सेंड कर या यूपीआई आईडी भेजकर पैसा मंगवाना चाहिए था। महिला को पैसे मंगवाने के लिए खुद ही स्कैन करने की ज़रूरत नहीं थी, पर महिला की एक गलती ने उसे लाखों का चूना लगा दिया। डिजिटल प्लेटफॉर्म और सुविधाओं का इस्तेमाल कीजिए, मगर जागरूक और सतर्क होकर, वरना आप जालसाजों का शिकार मिनटों में हो जाएंगे। हमारे इस वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा, क्योंकि ये वीडियो किसी को ठगी से बचाने में मददगार साबित होगी।